दिविया मडर केस से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर, बड़ी जानकारी पुलिस के हाथ एहम सबूत लगा है हत्या में इस्तमाल हुआ हत्यार पुलिस ने बरामत कर लिया है गूली मार कर दिविया की हत्या की गई थी और ऐसे में मुख्या आरोपी को भी जेल भेजा गया है यह बड़ी खबर बड़ी जानकारी आपको बता रही ज़हां तेरा दिन की रिमांड के बाद अब जीत को जेल भेज दिया गया है आरोपी बलराज की भी आज रकोर्ट में पेशी हूनी है आरोपी बलराज की चार दिन की रिमांड पूरी हो रही है और ऐसे में मामले में अब तक 6 आरोपी गिरफतार किये जा चुके जब एक आरोपी रवी बांका अभी भी गिरफत से बाहर है हाला कि लगातार आई दन इस पूरे मामले पर कई बड़े खुलासे हो रही है और ऐसे में अब पुलिस की हाथ एक और बड़ी काम्याबी लगी है दिव्या की हतऊ पुलिस ने बरामद कर लिया है ये बड़ी खाबर बड़ी जानकारी दिव्या पाउट्रा मडर की से चुड बड़ा खुलासा पुलिस ने किया है, दो जन्वरी को दिवया पाऊचा के हत्या हुई थी, होटेल में अभीजीत ने इस पूरी वार्दात को इन्जाम दिया था, तो वहीं अभीजीत के दोस्तों ने बीमडब्लो में शव को ठिकाने लगाया था, वहीं शव को ठिकाने से दिव्या का शब बरामद हुआ था लेकिन लगातार कई बड़े खुलासे हर दिन इस पूरे मामले पर गुरुग्राम से सी खबर पर जादा जानकारे के साथ हमारे सयोगी आकाष खुराना दिव्या पाओजा मामले में नए खुलासे हो रहे हैं वही कल सिटी की टीम ने गुरुग्राम नगर निगम के साथ मिलकर एक सर्च अपेसन जो है वो किया था जिसमें जीब पहुजा की जो अभी जीत ने गोली मारकर हत्या की थी पहत्यार से उसे बरामत कर लिया है साथिसाथ एक जिन्ना पार्ट अब बात करें मुख्य आरोपी जो अभी जीत है तेरा दिन की रिमांड पर हो रहा पल उसे कोट में पेश किया गया और वहां से उसे बॉंसी जेल जो है वो देज दिया गया हुए तुके चीपॉइन होटल से बीमड़ी में लेकर गया था है लेकिन आरोपी जो पिर परागी है उस्तों आज कोट के पेस किया जाएगा और पियार दिन की रिमांत है पहले परज गिल की आज जो फर पूरी हो जाएगे आज एक बाद पर फिर बराज गिल को कोर्ट में बेश कर क्या देखने हो बात है क्या पुलिस रिमान जो है बराज गिल का वो मांगती है या पिर उसे भी बॉंसी जेल जो है वो पेश दिया जाएगा बिल्कुल और देखिए जिस तरी के से लगातार एक तरह फुज़ाइस पूरे मामले भी छे आरोपियों की गिरफतारी हो चुकिये लेकिन रफी बांगा अभी भी गिरफत से बाहर है आखर कब तक पुलिस रफी बांगा को गिरफतार कर पाई कि इसके बात करें बल्राज गिल और रवी बांगा ही गुर्गराम के सिटी पॉइंट होटल से ब्यम डवलू गाड़ी से डेट बोडी दिव्या पाउजा की लेकर गए ते जिसके बाद पट्याला और सोनम से पीच उनहर है वहां पर इस डेडी बोडी को फैक दिया गया था उ अलग हो गया था फिलाल हर्याना पुलीस में बल्राज रवी बांगा पर 50,000 रुपे का इनाम रखा हुआ है और बल्राज गिल क्योंकि आज उसकी चार दिन के रिमांड जो है वो पूरे मामने में लगाता पुलीस जो है वो दो से तीन बार प्रेस्वारता कर चुकी है और यही बावा जो है पुलीस कर रही है कि रवी बांगा को भी जल्द ही किरफ़ार करने के बाद क्या कुछ नए खुलासे जो है इस पूरे मामले में होते हैं वो देखने वली बास बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद आकाश आपका हमारी साथ चुड़ने के लिए और तमा पुजियत की निशान देही पर पुलिस ने वो हर्तियार भी बरामत कर लिया है जो से दिव्या की हत्या को अंज्राम दिया गया था हाला कि इस पूरे मामले पर लगातार पुलिस की पैनी नजर बनी हुई है और ऐसे में अब तक 6 आरोपियों को पुलिस गरफतार कर चुक जबकि एक आरोपी रवी बागा भी भी गरफत से पाहर है